नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ पेट में गैस बनने के कारण और उसके उपाय। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। वर्तमान समय में गैस की प्रॉब्लम होना आम बात है। इस प्रॉब्लम की कई वजह हो सकती है। आज हम आपको ऐसे कारण बता रहे हैं जो पेट में गैस बनने के लिए काफ़ी हद तक जिम्मेदार है। अगर आप इन्हें अवॉइड करेंगे तो इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं। अब फ्रेंड्स, जानते हैं कि ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जो आपके पेट में गैस बनाती है, जानते हैं इसके बारे में। अब बात करते हैं पहले कारण की, देर रात तक जगा रहना। देर रात तक जगने से इनडाइजेशन की प्रॉब्लम होने लगती है, इससे पेट में गैस बनने लगती है। तो फ्रेंड्स, कोशिश करें कि आप देर रात तक ना जगे रहें। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले कारण की, जो कि है जल्दबाजी में खाना। ऐसा करने से खाना अच्छे तरीके से चबाकर नहीं खा पाते हैं, इससे वह डाइजेस्ट होने में समय लगता है, जिससे पेट में एसिड बनने लगता है और पेट में प्रॉब्लम होने लगती है। अब फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले कारण की, जो कि है लगातार बैठे रहना। कई घंटों तक लगातार बैठकर काम करने से खाना सही तरीके से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। इससे पेट में ज़रूरत से ज़्यादा एसिड बनने लगता है और गैस की प्रॉब्लम होने लगती है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स अगले कारण की, जो कि है ज़्यादा मीठा खाना। अगर आप बहुत ही अधिक मात्रा में मीठा खाते हैं, जैसे कि मिठाई में शक्कर की मात्रा अधिक होती है, इन्हें ज़्यादा मात्रा में खाने से तुरंत गैस बनने लगती है। तो आप कोशिश करें कि आप बिल्कुल भी मीठा ना खाएं। अब बात करते हैं फ्रेंड्स अगले कारण की, जो कि है कोल्ड ड्रिंक। सोडा और कोल्ड ड्रिंक में कार्बन डाइऑक्साइड बबल्स पाए जाते हैं जो पेट में जाकर एसिड पैदा करते हैं। इन्हें पीने से गैस की प्रॉब्लम होने लगती है। कोशिश करें कि आप कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल कम करें। अब बात करते हैं फ्रेंड्स अगले कारण की, जो कि है ज़्यादा मात्रा में तला भुना खाना। अगर आप बहुत ही ज़्यादा मात्रा में तला भुना खाते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपके पेट में गैस बनती ही होगी। तला हुआ खाना जैसे कि भजिया, समोसा और कचौरी में फैट की काफ़ी मात्रा होती है, इनका डाइजेशन आसानी से नहीं होता है, जिससे पेट में गैस बनने लगती है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स अगले कारण की, जो कि है शराब पीना। बियर और वाइन बॉडी में एसिड पैदा करते हैं, इससे ज़्यादा मात्रा में लेने से पेट में गैस बनने लगती है। तो आप शराब का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, शराब से पेट खराब होता है और शरीर भी खराब होता है। फ्रेंड्स, यही थे कुछ ऐसे कारण जो आपके पेट में गैस बनने के प्रमुख कारण हैं। अब मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताती हूँ जो आपके पेट की गैस को तुरंत दूर कर देंगे।
बात करते हैं फ्रेंड्स पहले उपाय की, जो कि है अदरक के रस में शहद मिलाकर पिए। अगर आप अदरक के रस में शहद मिलाकर पिएंगे तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करते हैं दूसरे उपाय की, जो कि है एसिडिटी होने पर एलोवेरा जूस पिए। एलोवेरा जूस पीने से शरीर में गैस बिल्कुल भी नहीं बनती है। एलोवेरा जूस पीने से पेट में गैस बिल्कुल नहीं बनती है। यह आपके स्वास्थ्य को स्वस्थ बनाने में काफ़ी हद तक अच्छा है। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है नींबू। गुनगुने पानी में नींबू निचोड़कर पीने से तुरंत गैस से राहत मिलता है, इसलिए आप नींबू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करते हैं अगले उपाय की। एक गिलास पानी में एक चम्मच मीठा सोडा मिलाकर धीरे धीरे पिए, इससे आपकी पेट की गैस बहुत ही आसानी से ख़त्म हो जाएगी। अब मैं आपको बताती हूँ अगला उपाय, जो कि है एक कप पानी में आधा नींबू का रस और एक चम्मच शहद मिलाकर पिए। इससे आपका शरीर बिल्कुल स्वस्थ रहेगा और आपके पेट में गैस बिल्कुल भी नहीं बनेगी। अब बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है त्रिफला पाउडर। त्रिफला पाउडर को दूध में मिलाकर पिए, इससे गैस बिल्कुल नहीं बनती है। यह आपके शरीर के लिए भी बहुत अच्छा है, इससे वज़न भी कम होता है। अगला उपाय है मूली। मूली काटकर उस पर थोड़ा सा काला नमक और काली मिर्ची पाउडर डालकर खाएं। यह आपकी गैस की प्रॉब्लम से आपको तुरंत राहत देगा। तो देखा फ्रेंड्स आपने, यही थे कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिसके इस्तेमाल से आप अपने गैस की प्रॉब्लम से तुरंत राहत पा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।